हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू आरार फेशन पाइड आज हम ये वी कॉलर नेक प्लैकेट के साथ बनाएंगे और जिसकी आसान कटिंग और स्टिचिंग मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तो चलिए स्टार्ट करते हैं पैटन के लिए मैंने ये डबल फोल्ड फिजिंग पे पड़ लिया है यहां से नेक की बिट्थ पे मार्क करना है जो मेरी मेजरमेंड में है 3.5 लैंद है मेरी 7.5 इंचिस नीचे की तरफ प्लैकेट बनेगा तो उसके लिए हम 4 इंचिस पे मार करेंगे अब यहां से उपर नेक लाइन का शेप देने के लिए पहले एक बॉक्स रेड़ी करेंगे इस बॉक्स में इस तरह से वन इंच पे एक और माक करना है और यहां से लाइन खैचनी है अब इस वन इंच बॉक्स में हम इस तरह से गोलई में शेप देंगे और इस लाइन को एक्स्टेंड करके वी शेप देंगे इस तरह नैक लैन की मार्किंग होने के बाद बाहर की दरफ एक इंच छोड़के और इस पूरे नैक की कटिंग करेंगे इस तरह कटिंग हो चुकी है अब यहां सेंटर में एक लाइन केच लेंगे प्लैकेट के लिए अब इस कटिंग को मैंने फैब्रिक पे पेस्ट कर लिया है यहां से एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको हम इस तरह से स्टिच करेंगे अब यहां जो हमने सैंटर में लाइन की है प्लैकेट के लिए दोणों साइड हमें इस तरह से कौट रेंज तक स्टिच करना है यहां पे हम इस तरह वी शेप में स्टिच करेंगे अब इस नेक लाइन की कटिंग को हमें कुर्ती के राइड साइड में सैट करना है यहां भी मैंने नेक की विट्स पे मार्किंग कर ली है अब यहां पूरी नेक लाइन में हम स्टिच करेंगे वी शेप में स्टिच करके और इसी स्टिच को हम कंटीनू रखेंगे प्लैकेट के लिए यहां भी इस तरह से वी शेप में ही स्टिच करना है स्टिच कंप्लीट करके यहां एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे प्लैकेट पर भी इस तरह ध्यान से कट लगाना है स्टिच कट नहीं होनी चाहिए यहां गोलई वाले शेप में भी हम कट लगा देंगे और नैक को इस तरह से रेडी करने के बाद शोल्डर लाइन को स्टिच करना है यहां वी कॉलर नैक में हमें बैक में नैक की कटिंग नहीं करनी है जो ये हमारा back position है ये हमारा अंदर की तरफ fold होगा collar attach करने में अब collar के लिए हम measure लेंगे यहां से एक इंच अंदर की तरफ जाएगा collar अब इस तरह से tape को घुमाते हुए collar की measurement आ रही है 13.5 इसको हम इस तरह डबल करेंगे और 27 इंचिस का कॉलर कट करेंगे यह मैंने कट कर दिया है और जिसकी विट्थ मैंने वन एन हाफ रखी है इस तरह एक्स्ट्रा फैब्रिक रखके इसको फोल करेंगे और यहां से एक रफ स्टिच कर देंगे इस तरह कॉलर रैडी हो चुका है पैटरन के लिए थर्मो कॉल बॉल्स और यह स्ट्रिप की ज़ुरत पड़ेगी अब यहां प्लैकेट एरिया से हम इस स्ट्रिप को लगाना स्टार्ट करेंगे इस तरह डबल फोल्ड करना है यहां इस तरह प्लैकेट पर सैट करेंगे और स्टेच स्टार्ट करेंगे यहां जो हमारा नैक का शेप है अब यहां एक इंच अंदर की तरफ कॉलर दबाएंगे और यहां से कॉलर को अटेच करते जाएंगे देखिए इस तरह से सैट करना है और बिल्कुल किनारे पे हम स्टेच करते जाएंगे यह वन एन हाफ इंच चौड़ा कॉलर है तो इसमें हम हाफ इंच अंदर की तरफ रखेंगे और वन एंच चौड़ा हम कॉलर रखेंगे यहां फ्रेंट में स्टेच करने के बाद कॉलर को बिल्कुल सीधा रखें और बैक में जो हमारा यह हाफ इंच तक है उसे अंदर की तरफ फोल्ड करके और इस्टिच को कंटीन्यू रखेंगे अब यहां आके हमें फिर से इसी शेप में कॉलर को कम्प्रीट करना है अब प्लैकेट के दूसरे साइड हम थर्मोकॉल बॉल्स यूज़ करेंगे और इसी स्टिच के साथ बॉल्स को भी अटेच करते जाएंगे इस तरह प्लैकेट की एक साइड स्टिच कंप्रीट होने के बाद जो प्लैकेट पे हमने स्टिप लगाई है उसको बॉल्स के नीचे की तरफ रखेंगे और यहां से स्टिच करके और नेक लाइन रेडी करेंगे यह वी कॉलर नेक मेरा प्लैकेट के साथ रेडी हो चुका है अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए हो तो लाइक और कॉमेंट जरूर करें थैंक यू वाचिंग फ़र दिस वीडियो